बूर आफ्टनून सजीव जी आपकी बिस अभी बात ही हो रही थी क्योंकि बहुत ही डिफिरिटेट आपकी कॉल थी कोई मेटल्स पे कॉल दे नहीं रहा था जब आपने हिंडालकों की कॉल दीते और पिछले अफ़ते दीते और तब से हम तेख रहे हैं लगाता 10-12% का बूफ आ चुका है अभी बेंडालकों में बने रहे ना आप यही व्यू दे रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल मार्केट डेट सवासो पॉइंट सव पॉइंट नीचे थी ओपर हो गई और मेटल अभी स्टार्ट की हैं अभी तो फाइनेंशल्स विल जॉइन तो अभी तो पा अभी मार्केट में अभी तो काम शुरू हुआ है जुलाए में 16930 के त्यारी कर लीजिए तो दोनों धिकट शेर लीजिये हैं एच्डी एफसी बैंक लीजिये नेक्स मन्त का 3345 में स्टो लॉस ओ 1315 1430 से 1440 का टारगिट और HDFC अभी तो टारगेंटी में लीजिए, stop loss of 171, 183 to 184 का target. M&M Finance will see record business as the bookings of M&M go through the roof and this stock can report double digit earnings very very strongly for the next three quarter. Sanjeev जी, HDFC Twins और M&M Finance तो है ही लेकिन साथ ही बाजार में अगर देखें, निफ्थी के मुकाबले mid-cap space में हमने अगर जहां volatility या फिर कमजोरी है, वो भी कम देखी है. Mid-cap में क्या आपका कोई नजरिया है क्योंकि वेसे देखा जाए तो large caps के मुकाबले mid-cap में action ज्यादा नजर आ रहे, stock specific in particular. तो आपको सुबह दिये दिना, LTTS और HDFC, MC अब आप persistent system ले लिजे और gold rate CP, gold rate consumer, these two will outperform. तो HDFC twins यहां जब call आ रहे हैं संजीवसीन से, तो यानि इसका मतलब bank nifty पर भी उनका एक bullish हुआ, आफकोस बाजार उपर जाएगा, तो index perform करेगा है, लेकिन heavy weights की, heavy weights पर इस वक्त call आ रहे हैं संजीवसीन की ज़रफ से, शुक्रिया, संजीव जी कल आप से फिर 10 बज़े होगी मलाकाता